Hello students, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है C H S entrance exam class six mathematics. Mathematics में हमारा जो सबसे पहला चैप्टर है चैप्टर वन, जो कि है number system. Number system आज हम इस चैप्टर को डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो चीज़ है जो हमें जान लेनी है वो है डिजिट। ठीक है, डिजिट क्या होता है? तो डिजिट क्या होता है? तो हमारे number system में zero one two three four five six seven eight and nine, ये हमारे टेन डिजिट्स हैं जिनको डिफाइन किया गया है हमारे मैथमेटिक्स में। इन्हीं को हम अरेंज करके अलग अलग नंबर्स को फॉर्म करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम अरेंज कर दें वन और टू को एक साथ, तो ये नंबर बन जाता है ट्वेल्व। इसी तरीके से अगर हम वन टू और जीरो को अरेंज कर दें तो ये बन जाता है वन हंड्रेड ट्वेंटी। सेम इसी तरीके से अगर हम फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन लिखना चाहें तो फाइव और सिक्स, फाइव सिक्स और सेवन को हमें अरेंज करना पड़ेगा। तो ये हमारे बेसिकली टेन जो डिजिट्स हैं, टेन डिजिट्स जो हैं ये हमारे बेसिक डिजिट्स हैं जिनसे हम और सारे नंबर्स को फॉर्म करते हैं। तो ये डिजिट आपने समझ लिया। अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है number system. क्या है? तो वो टॉपिक है हमारा number system. अब number system देखिए क्या होता है। तो हमारे पास मेनली टू टाइप्स के number system डिफाइन किए गए हैं। टू टाइप्स के number system कौन कौन से हैं? तो देखिए, इसमें फर्स्ट जो number system है वो है हमारा Indian number system, Indian number system. जो सेकंड हमारा number system है वो इंटरनेशनल number system है, इंटरनेशनल number system. अब इन दोनों में होता क्या है? तो देखिए, वैसे मेनली ये दोनों हैं, एक और हमारे पास number system है, ठीक है। ये थर्ड number system जो है वो है रोमन number system. हमें ये भी पढ़ना है, रोमन number system. बट जो मेनली अगर हम बात करें तो हमारे ये दो टाइप्स के number system होते हैं। ये रोमन number system को हम number system में काउंट नहीं करते हैं क्योंकि हमें इसको उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करना होता है। मेनली जो number system हमारे इंडिया में यूज़ किया जाता है वो है इंडियन number system, और जो इंटरनेशनल लेवल पे यूज़ किया जाता है वो इंटरनेशनल number system. अब ये होता क्या है तो देखिए, इसको अच्छे से समझते हैं क्योंकि ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, इंडियन number system में होता क्या है कि सबसे पहले तो हमारे कुछ पीरियड्स होते हैं, ठीक है। अब वो पीरियड्स क्या होते हैं तो देखिए, अगर हम बात करें, हम कोई भी number system लिखते हैं जब इंडिया में, तो हम उसको कैसे रीड करते हैं? तो हमारे इंडियन number system में जैसे हम बात करें तो यहाँ पे वंस, फिर होता है टेंस, फिर हंड्रेड्स, ये एच यू एन डी का मतलब है हंड्रेड्स, फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर लाख, फिर टेन लाख, फिर करोड़, फिर टेन करोड़। इस तरीके से हमारा इंडियन number system चलता है। अब अगर हम इसमें कोई भी डिजिट लिखते हैं, जैसे अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं वन टू ज़ीरो, तो हम इसको क्या रीड करेंगे? तो देखिए इसको हम रीड करेंगे वन हंड्रेड एंड ये टू ज़ीरो को ट्वेंटी, तो इसको हम रीड करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। सिमिलरली इसी तरीके से अगर कोई नंबर लिखा गया होगा, कोई अगर हम एक बड़ा डिजिट ले लेते हैं, जैसे कि आप पहले तो इसको देखिए ऐसा इसके टेबल को बना सकते हैं कुछ इस तरीके से, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore. तो ये हमारा एक टेबल फॉर्म हो गया। अब अगर हम इसमें एक कोई बड़ा सा नंबर लिख देते हैं, ठीक है, जैसे अगर हम लिखते हैं two three one four six seven nine five three, एक हमने एक ऐसा रैंडम सा नंबर लिख दिया, तो इस नंबर का नंबर नेम क्या होगा? तो देखिए हमें इसके लिए पढ़ना होगा पीरियड्स, ठीक है। तो अगर हम पीरियड्स की बात करें तो हमारे इंडियन number system में जो पीरियड्स होते हैं, पहले तो हम इन थ्री डिजिट्स के लिए पीरियड यूज़ करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा पीरियड होगा वो इन थ्री डिजिट्स के लिए यूज़ होगा। किन के लिए? तो ये हंड्रेड, टेंस और वंस के लिए ये एक पूरा एक साथ रीड किया जाएगा। फिर थाउजेंड, टेन थाउजेंड ये अलग रीड किया जाएगा। फिर लाख, टेन लाख ये अलग एक पीरियड होगा। फिर करोड़, टेन करोड़ ये अलग एक पीरियड होगा। पीरियड इन the sense कि अगर आप देखते होंगे तो आपके इस number system में जब हम नंबर को लिखते हैं, जैसे अगर आपको लिखना है twenty three thousand five hundred, तो आप जानते हैं कि twenty three thousand five hundred जो लिखते हैं तो वो कुछ इस तरीके से हम लिखते हैं, यहाँ पे कॉमा लगाते हैं। यही जो कॉमा होता है ये पीरियड्स पे लगता है, ऐसा नहीं है कि हम यहाँ लगा सकते हैं या यहाँ लगा सकते हैं, ये डिपेंड करता है पीरियड पे। तो हर एक number system में अपना कुछ पीरियड होता है, वहीं पे कॉमा लगता है, तो ये कॉमा उस पीरियड को बताता है, ठीक है। तो पीरियड का मतलब आप समझ गए। अब देखिए हम इसको लिखेंगे कैसे। तो अगर हम बात करें तो देखिए हम इस पढ़ना स्टार्ट करते हैं किसी number system को इधर से, तो ये हमारा एक पीरियड था, तो हम इसको एक साथ रीड करेंगे। तो देखिए ये है क्या, ये है ट्वेंटी थ्री, तो हम इसको लिखेंगे ट्वेंटी थ्री, और ये किस नंबर, ये देखिए ये है करोड़ पीरियड, ये है लाख पीरियड, ये है थाउजेंड पीरियड, थाउजेंड, और ये है वंस पीरियड, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारा पीरियड होता है। अब अगर हम देखें तो ये ट्वेंटी थ्री क्या है, करोड़, तो हम इसको लिखेंगे करोड़। अब ये फोर्टीन लाख, तो हम इसको लिखेंगे फोर्टीन लाख, फिर थाउजेंड में सिक्सटी सेवन, तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड, और इस पूरे को एक साथ रीड करेंगे तो ये नाइन हंड्रेड फिफ्टी थ्री, तो नाइन हंड्रेड fifty three. तो इस तरीके से हम अपने इंडियन number system में नंबर्स को रीड करते हैं। अब देखिए इसका फ़ायदा क्या हो, जो हमने पीरियड पढ़ा उसका फ़ायदा क्या होगा हमें। तो देखिए हमें सबसे पहले क्या लिखना है, ट्वेंटी थ्री करोड़, तो हम इसको ऐसा लिख देंगे ट्वेंटी थ्री करोड़। फिर फोर्टीन लाख, तो ये फोर्टीन लाख। फिर सिक्सटी सेवन थाउजेंड, तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड। फिर नाइन हंड्रेड फिफ्टी थ्री, तो ये होगा नाइन हंड्रेड फिफ्टी थ्री। तो ये हमारा नंबर फॉर्म होगा जो हमने अभी ये पढ़ा। तो इस तरीके से हम इंडियन number system में नंबर्स को लिखते हैं और पढ़ते हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। आप कुछ क्वेश्चंस, कुछ नंबर्स को प्रैक्टिस के लिए आप लिख सकते हैं। जैसे आपको प्रैक्टिस के लिए मैं कुछ क्वेश्चंस दे देता हूँ। जैसे फर्स्ट नंबर जो है वो आपको लिखना है five one four five four two seven eight six. Second number जिसका आपको नंबर नेम लिखना है वो है one four two six seven nine four five two. ये दोनों नंबर नेम्स आपको जो है लिखना है। अभी आप लिखिए और थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर दीजिए। मैं इन दोनों के नंबर नेम आपको बता देता हूँ ताकि आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसका जो नंबर नेम है फर्स्ट वाले का, ये देखिए ये ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore. तो हम इसको लिखेंगे फिफ्टी। देखिए ऐसे डायरेक्टली मैं तो लिख दे रहा हूँ, लेकिन आप कैसे लिखेंगे इसको अच्छे से समझते हैं। तो ये देखिए ये है five one four five four two seven eight six, ये नंबर है हमारे पास। ये ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore. अब हम इसको लिखेंगे कैसे, तो देखिए इसको लिखने का तरीका हमारे पास यही है कि हम सबसे पहले करोड़ प्लेस वाले को एक साथ रीड करेंगे, तो ये होगा फिफ्टी वन करोड़। फिर टेन लाख वाले को एक साथ रीड करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी फाइव लाख। फिर ये थाउजेंड वाले को एक साथ तो फोर्टी टू थाउजेंड। फिर ये सेवन हंड्रेड एटी सिक्स, तो इसको हम लोग लिख देंगे सेवन हंड्रेड एटी सिक्स। तो इस तरीके से हम नंबर्स को लिखते हैं। फिर इसी तरीके से अगर हम इस नंबर की बात करें तो देखिए इसको क्या लिखेंगे, तो ये वंस टेंस हंड्रेड, ये thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore. तो अगर हम इस नंबर को लिखना चाहें तो देखिए क्या होगा, फोर्टीन करोड़। तो हम इसको लिख सकते हैं fourteen crore twenty six lakh twenty six lakh seventy nine thousand seventy nine thousand four hundred fifty two, तो ये फोर हंड्रेड फिफ्टी टू। तो इस तरीके से हम इन नंबर्स का नंबर नेम लिखेंगे। अब ये तो हमारा इंडियन number system हो गया। अगर हम बात करें इंटरनेशनल number system की, तो देखिए ये भी कुछ इसी तरीके से चलता है। इसमें डिफरेंस क्या आता है, तो देखिए इसमें जो हमारा डिफरेंस आता है वो कुछ इस तरीके से होता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो हमारा हेडिंग है वो है इंटरनेशनल इंटरनेशनल number system, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे करते हैं, देखिए सबसे पहले जैसे हमारे इंडियन number system में आता था सेम उसी तरीके से हम यहाँ पे लिखेंगे पहले वंस, फिर वंस के बाद आता है टेंस, टेंस के बाद आता है हंड्रेड्स, हंड्रेड्स के बाद थाउजेंड्स, फिर टेन थाउजेंड, फिर इसमें हंड्रेड थाउजेंड आता है, फिर thousand, ten thousand, hundred thousand, फिर हंड्रेड थाउजेंड के बाद आता है मिलियन, फिर टेन मिलियन, फिर हंड्रेड मिलियन। इस तरीके से इसमें हमारा ये टेबल फॉर्म होता है। अब देखिए ये जो टेबल फॉर्म हुआ तो हम इसको किस तरीके से रीड करेंगे नंबर्स को, ये भी देख लीजिए। और बात आती है इसमें पीरियड्स की, तो देखिए इस हमारे इंडियन number system में जो पीरियड्स होते थे, जैसे अगर मैं बात करूँ इंडियन number system में जो पीरियड्स थे हमारे, तो वहाँ पे देखिए क्या था कि हम सबसे पहले जो पीरियड्स थे वो थ्री डिजिट पे लगाते हैं, फिर इस थ्री डिजिट के बाद टू टू डिजिट पे हमारा ऐसा लगता जाता है। लेकिन अगर हम इंटरनेशनल number system की बात करें तो इसमें जो हमारा पीरियड होता है वो एवरी थ्री डिजिट, यानी कि ये हंड्रेड टेंस वंस एक साथ एक पीरियड बनाएगा, फिर थाउ जो थाउजेंड वाले हैं वो एक साथ पीरियड बनाएंगे, और फिर जो मिलियन वाले हैं वो एक साथ, और फिर मिलियन के आगे ट्रिलियन आएगा तो ट्रिलियन एक साथ। तो ये थ्री थ्री डिजिट पे जो है इसका पीरियड बनता है। तो जैसे कि अगर हम कोई एक एग्जांपल के लिए नंबर ले लें, जैसे कि हम एग्जांपल के लिए एक कोई नंबर ले लेते हैं, जैसे कि one four two six seven five nine three one. तो इस नंबर का हम नंबर नेम कैसे लिखेंगे, देखिए पीरियड के अकॉर्डिंग अगर हमें इस नंबर को लिखना होगा तो हम इस नंबर को लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से, One four two comma six seven five nine three one, three three digit पे पीरियड्स लगेंगे, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो देखिए थ्री थ्री डिजिट पे पीरियड्स लगेंगे तो एक ये पीरियड हो गया, एक ये पीरियड हो गया और एक ये पीरियड हो गया। अब इसको लिखेंगे हम लोग कैसे, तो देखिए इसका नंबर नेम लिखने का तरीका है। सबसे पहले तो हम इधर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इन तीनों को अगर हम एक साथ रीड करना चाहें तो इसको हम रीड कर सकते हैं वन हंड्रेड फोर्टी टू, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन हंड्रेड फोर्टी टू। अब ये कौन सा पीरियड है, तो ये मिलियन वाला पीरियड है, तो यहाँ पे million, M I double L I O N, million. फिर अगर हम इन तीनों को एक साथ रीड करें तो देखिए ये सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे हम लिखेंगे six six hundred hundred seventy five, और ये किस प्लेस में, देखिए थाउजेंड थाउजेंड थाउजेंड, तो यहाँ पे है थाउजेंड पीरियड, तो यहाँ पे आ जाएगा थाउजेंड। और फिर इन सारे को एक साथ रीड करें तो देखिए ये वंस पे है तो नाइन हंड्रेड थर्टी वन, तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड थर्टी वन। तो इस तरीके से हम नंबर नेम लिखते हैं अपने इंटरनेशनल number system में। तो I hope कि आपको ये भी समझ में आया होगा। तो चलिए कुछ नंबर्स देखते हैं और उनको आपको बताना है कि इनका आंसर क्या आएगा। तो देखिए हमारे पास जो कोई नंबर है हम ऐसे रैंडमली लेते हैं, मैं कहीं से देख के नंबर्स नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। तो जो रैंडमली अगर हम लोग नंबर्स को टेक करें तो देखिए सबसे पहले जो आपका नंबर फॉर्म होगा, जो सबसे पहला अगर हम नंबर लिखना चाहें तो देखिए यहाँ पे हम लिख सकते हैं one four seven two six three five four nine. इस नंबर का आपको नंबर नेम बताना है, ये फर्स्ट नंबर है। सेकंड नंबर जो आपको नंबर नेम बताना है वो है three six two one zero five four nine zero. इन दो नंबर्स का आपको नंबर नेम बताना है इंटरनेशनल number system में। तो देखिए इंटरनेशनल number system में अगर हमें नंबर्स को लिखना है तो कैसे लिखेंगे, मेरे लिखने से पहले आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो इन दोनों नंबर्स का नंबर नेम जो है आप खुद से लिख के ट्राई कीजिए। तब तक थोड़ी देर के लिए आप वीडियो को पॉज कर दीजिए और लिख के ट्राई करने के बाद फिर मैं बता रहा हूँ उससे आप मैच कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो हम देखेंगे तो ये ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million. तो हम इसको एक साथ रीड करेंगे तो ये मिलियन वाला है पीरियड, ये थाउजेंड वाला है और ये वंस वाला है। तो यहाँ पे one hundred forty seven million, तो हम इसको लिखेंगे one hundred forty seven forty seven million. फिर थाउजेंड पे टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री, तो two hundred sixty three thousand five hundred forty nine. तो यहाँ पे हम लिख देंगे फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट नंबर। सेकंड नंबर को अगर हम लिखना चाहें तो देखिए ये क्या होगा, ये मिलियन, ये थाउजेंड, ये वंस, तो three hundred sixty two million, three hundred sixty two million one hundred five, ये थाउजेंड वाला है पीरियड, तो वन हंड्रेड फाइव थाउजेंड, फिर ये वंस प्लेस पे तो फोर हंड्रेड नाइन्टी, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर हंड्रेड नाइन्टी। तो I hope कि आपको ये भी समझ में आया होगा। अब देखिए, अब जो हमारा थर्ड number system था वो है रोमन number system. तो देखिए रोमन number system अब क्या होता है, ये इन दोनों से बिल्कुल अलग है, इसमें कुछ भी मैच नहीं होगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट जो हमारा है वो है रोमन number system. देखिए रोमन number system में किन किन डिजिट्स का हम लोग यूज़ करते हैं, तो देखिए रोमन number system में हम हिंदू अरेबिक नंबर सिस्टम्स को सिस्टम के कुछ डिजिट्स को यूज़ करके ही सारे नंबर्स को लिखते हैं। तो रोमन रोमन number system में जो हमारे नंबर्स हैं, ठीक है, रोमन सिस्टम, और फिर हमारा हिंदू अरेबिक सिस्टम जो है, हिंदू अरेबिक सिस्टम, इन दोनों में कुछ जो नंबर्स होते हैं हम उनका रिप्रेजेंटेशन करते हैं, ठीक है। अब जैसे वो नंबर्स क्या हैं, तो देखिए सबसे पहले तो हम हिंदू अरेबिक number system में वन के लिए, फाइव के लिए, टेन के लिए, फिफ्टी के लिए, हंड्रेड के लिए और फाइव हंड्रेड के लिए, और इसके बाद एक और है थाउजेंड के लिए। इन सारे नंबर्स के लिए हमने रोमन number system में कुछ नंबर्स को फिक्स कर रखा है, या फिर रोमन number system में हम लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं नंबर्स को, तो उसके लिए हमने लेटर्स फिक्स कर रखा है। अब क्या है वो लेटर्स, तो देखिए अगर हम बात करें इन number Roman number system में, तो इसमें हम वन को रिप्रेजेंट करते हैं आई से, फाइव को रिप्रेजेंट करते हैं वी से, टेन को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, फिफ्टी को रिप्रेजेंट करते हैं एल से, हंड्रेड को रिप्रेजेंट सॉरी फिफ्टी को रिप्रेजेंट करते हैं एल से, हंड्रेड को रिप्रेजेंट करते हैं सी से, फाइव हंड्रेड को रिप्रेजेंट करते हैं डी से, और थाउजेंड को रिप्रेजेंट करते हैं एम से। और इन्हीं ये जो सेवन हमारे अल्फ़ाबेट्स है, इन्हीं को रिप्रेजेंट करके हम आगे के सारे नंबर जितने भी वन से लेके thousand, two thousand, three thousand तक के जो नंबर्स हैं हम उनको ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपको समझ में आया होगा। अब देखिए कैसे हम इनको लिखेंगे, तो इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है कि इसको याद करना है। आपने टेन तक जो है, टेन तक के तो रोमन नंबर्स आपने याद कर लिए होंगे क्योंकि वो आपने अभी तक पढ़ा हुआ है, ठीक है। आपको आगे की चीज़ें कैसे याद रखनी है, तो देखिए आप इसको कुछ इस तरीके से याद रखते हैं, जो आपका L C D T V आता है, ठीक है, तो एल सी डी यहाँ से है ना, L C D, L C D T V से आप इसको याद रख सकते हैं। एल फिफ्टी के लिए, सी हंड्रेड के लिए और डी फाइव हंड्रेड के लिए। एम जो है आप ऐसे एम जो है L C D T V क्योंकि महंगा आता है तो एम से महंगा ऐसा याद रख सकते हैं। देखिए याद रखने के बहुत सारे तरीके हैं, आप खुद से अपने आ, किसी फ्रेंड्स के नेम पे याद रख सकते हैं या फिर कोई ऐसा सिग्निफिकेंट तरीका हो सकता जो कि आपको ज़्यादा अच्छे से मेमोराइज हो जाए तो आप उससे भी याद कर सकते हैं। ये मैंने खुद से बनाया हुआ है एल सी डी एम, तो आप इससे भी चाहे तो याद कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो, बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब अगर हम देखें तो किस तरीके से हम रोमन नंबर्स में नंबर को लिखते हैं इन सारे डिजिट्स को यूज़ करके, तो देखिए रोमन नंबर का कुछ रूल है कि मैक्सिमम अगर हम किसी डिजिट को रिपीट कर सकते हैं तो वो है थ्री टाइम्स। कैसे, देखिए अगर हमें one two three four five six seven eight nine ten, देखिए टेन तक के नंबर्स को हम कैसे लिखेंगे, पहले तो आपको ये समझना है। देखिए हम वन को रिप्रेजेंट करते हैं आई से, तो टू के लिए डबल I, three के लिए ट्रिपल आई। तो आप कहेंगे कि फोर के लिए मतलब फोर टाइम्स, तो नहीं, हम मैक्सिमम अगर किसी नम, किसी अल्फ़ाबेट को यूज़ कर सकते हैं तो वो है थ्री टाइम्स, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। तो अब फोर को कैसे लिखेंगे, तो देखिए अगर हम फोर को लिखना चाहें तो देखिए फोर के के बाद हमने क्या फाइव के लिए याद किया हुआ है, तो फाइव के लिए जो है हम वी को लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जब हमने फाइव के लिए वी को लिख दिया तो अगर हम फोर को लिखना चाहें फाइव के टर्म्स में तो हम इसको लिख सकते हैं five minus one is equal to four. तो देखिए जब ये माइनस वन है, ठीक है, तो यानी कि हम फाइव के लिए we use कर रहे हैं और माइनस वन के लिए आई, तो यानी कि जब ये माइनस वन है तो ये वी के पहले लग जाएगा, तो यहाँ पे ये हो जाएगा आई वी और फाइव के लिए हो जाएगा वी। तो फोर के लिए आपको क्या लिखना है आई वी और फाइव के लिए वी। अब देखिए सिक्स को कैसे लिखेंगे, तो देखिए सिक्स को हम लिख सकते हैं फाइव प्लस वन, और जब ये प्लस वन होगा तो वी के आगे लगेगा आई। सेवन को हम लिख सकते हैं फाइव प्लस टू, तो ये वी के आगे डबल आई। फिर एट को हम लिख सकते हैं फाइव प्लस थ्री, तो यहाँ पे ये हो जाएगा वी के आगे थ्री आई, ठीक है। अब देखिए लेकिन हमने बताया ना कि यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स अगर हम किसी लेटर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो वो है थ्री टाइम्स। तो अगर हमें नाइन को लिखना होगा तो क्या हम इसको वी के आगे फोर आई लिखेंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि मैक्सिमम थ्री टाइम्स ही यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हम देखें तो टेन के लिए हमने एक्स को रिप्रेजेंट करना सीखा है, तो वही सेम तरीका, टेन के लिए हम एक्स को लिखेंगे और नाइन को हम देखिए लिख सकते हैं टेन माइनस वन। तो टेन के लिए हमने पढ़ा हुआ है एक्स और वन के लिए आई, और क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो जब भी माइनस होगा तो ये एक्स के पहले लग जाएगा, तो ये हो जाएगा आई एक्स। तो यहाँ तक तो आपने टेन तक लिख लिया। अब देखिए अब अगर हमें लिखना है इलेवन के लिए, ट्वेल्व के लिए, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. तो अगर हमें इसके लिए लिखना है तो देखिए टेन के लिए हमने क्या पढ़ा हुआ था, एक्स, एक्स के आगे एक लगा देंगे तो इलेवन। फिर सेम अब आपको करना क्या है, सारे के लिए सिर्फ ऐसे एक्स लगा देना है, ठीक है। तो ये एक्स, ये एक्स जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है टेन को, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमने लिख दिया। अब इधर से जैसे जैसे हमें क्या करना होता था, इलेवन लिखना होता तो वन वन, तो अब यहाँ पे अगर हमें ट्वेल्व लिखना है तो देखिए एक्स डबल I, thirteen लिखना है तो एक्स के बाद थ्री आई, फोर्टीन लिखना है तो देखिए एक्स और फिर फोर को आई वी से लिखते हैं तो आई we, fifteen को लिखना है तो एक्स we, इसको लिखना है तो यहाँ से वी आई, ये एक्स वी डबल आई, फिर ये टेन प्लस एट तो we triple आई, फिर यहाँ पे x I x ten plus nine nineteen और यहाँ पे ट्वेंटी। अब इसी तरीके से अगर हम करना चाहें तो फिर ट्वेंटी वन से लेकर के आगे के लिख सकते हैं। और नेक्स्ट जो हमारा थर्टी आएगा तो देखिए थर्टी के लिए हम रिप्रेजेंट कर देंगे ऐसे ट्रिपल एक्स। अब जब अगर हमें फोर्टी के लिए लिखना होगा तो क्या हम इस फोर्टी के लिए भी यहाँ पे ऐसे डायरेक्टली लिख सकते हैं फोर टाइम्स एक्स? तो नहीं, देखिए हमने फोर्टी के लिए हम ऐसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते हैं। लेकिन अगर हमें फिफ्टी के लिए लिखना हो तो हमने फिफ्टी के लिए देखिए यहाँ पे पढ़ा हुआ है एल, तो हम फिफ्टी के लिए जो है एल का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें फोर्टी को लिखना हो तो देखिए हम फोर्टी को लिख सकते हैं फिफ्टी माइनस टेन। अब देखिए फिफ्टी के लिए हमने एल पढ़ा हुआ है और टेन के लिए एक्स पढ़ा हुआ है, तो इस तरीके से जो टेन है वो नेगेटिव है तो फोर्टी को हम लिख सकते हैं ना एल, और क्योंकि नेगेटिव में एक्स है तो ये एक्स पहले लग जाएगा, तो यानी फोर्टी के लिए हम जो यूज़ करेंगे वो है एक्स एल। ठीक है, आपको बिल्कुल भी कुछ भी याद नहीं करना है, जो आपको याद करना है वो है सिर्फ ये हमारे सेवन अल्फ़ाबेट्स जिसके लिए हम अलग अलग हिंदू अरेबिक नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद का बारह सिस्टम पूरा जो सिस्टम है हमारा वैसे ही चलता है। अब देखिए ये तो हो गया फिफ्टी, ठीक है। बाकी अगर आपको फिफ्टी जैसे फिफ्टी वन के लिए लिखना है तो देखिए फिफ्टी वन के लिए हम क्या करेंगे, ये फिफ्टी था तो फिफ्टी के लिए हमने एल किया तो फिफ्टी वन के लिए एल आई, इसी तरीके से फिफ्टी टू के लिए एल डबल आई, इस तरीके से पूरा हमारा चलता चला जाएगा। सिक्सटी अगर हमें लिखना होगा तो देखिए अब हम पढ़ लेते हैं थोड़े से सिक्सटी के लिए। तो देखिए सिक्सटी को अगर हम लिखना चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं फिफ्टी प्लस टेन। फिफ्टी के लिए हम रिप्रेजेंट करते हैं एल और टेन के लिए रिप्रेजेंट करते हैं एक्स, तो ये हो गया एल एक्स। इसी तरीके से एल डबल एक्स जो है वो सेवेंटी के लिए, एल ट्रिपल एक्स जो है वो एटी के लिए। अब ये तो थ्री टाइम्स हमने यूज़ कर लिया। अब अगर हमें नाइन्टी के लिए लिखना हो तो क्या कर सकते हैं, देखिए हम नाइन्टी के लिए लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस टेन, और हंड्रेड को हम रिप्रेजेंट करते हैं सी से और टेन को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, और क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड माइनस टेन है तो ये एक्स पहले लग जाएगा तो ये हो जाएगा एक्स सी, यानी कि ये नाइन्टी का हो गया। सेम इस तरीके से हंड्रेड के लिए अगर करना होगा तो सी वन हंड्रेड। देखिए अब आगे भी देख लेते हैं क्योंकि आपको हो सकता है कन्फ्यूज़न आ जाए। तो देखिए वन हंड्रेड टेन को अगर हमें लिखना होगा तो वन हंड्रेड के लिए एक्स और सॉरी वन हंड्रेड के लिए सी और टेन के लिए एक्स, तो सी एक्स हो जाएगा। सिमिलरली अगर वन हंड्रेड ट्वेंटी लिखना होगा तो इसको हम सी डबल एक्स लिखेंगे। वन हंड्रेड थर्टी लिखना होगा तो हम इसको सी ट्रिपल एक्स लिखेंगे।
और अगर हमें वन हंड्रेड फोर्टी लिखना होगा, देखिए फोर्टी के लिए हमने अभी पढ़ा एक्स एल, तो ये हो जाएगा सी एक्स एल। फिर इसी तरीके से वन हंड्रेड फिफ्टी लिखना होगा तो हम इसको लिख देंगे C L one hundred plus fifty. Same इसी तरीके से चलता चला जाएगा। अगर हमें अब टू हंड्रेड लिखना होगा तो देखिए टू हंड्रेड के लिए हम लिख सकते हैं क्या, हंड्रेड प्लस हंड्रेड यानी डबल सी। थ्री हंड्रेड अगर लिखना होगा तो हम इसको लिख सकते हैं ट्रिपल सी। लेकिन अगर हमें फोर हंड्रेड लिखना होगा तो क्या हम इसको फोर टाइम्स ही लिखेंगे, तो नहीं, तो हम फोर हंड्रेड को कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं फाइव हंड्रेड माइनस हंड्रेड। अब अगर हम बात करें फाइव हंड्रेड तो देखिए फाइव हंड्रेड के लिए हमने पढ़ा हुआ है डी, तो यहाँ से डी, और हंड्रेड के लिए हमने पढ़ा हुआ है सी, लेकिन ये हंड्रेड माइनस में है तो यहाँ पे सी पहले आ जाएगा और डी बाद में आ जाएगा। तो यानी फोर हंड्रेड के लिए हमें जो नंबर लिखना है वो है सी डी। फिर इसी तरीके से फाइव हंड्रेड के लिए हमें डी लिखना है। फिर सिक्स हंड्रेड के लिए देखिए हमें क्या करना है, तो सिक्स हंड्रेड के लिए हमें डी सी लिखना है। क्यों? क्योंकि सिक्स हंड्रेड को हम लिख सकते हैं फाइव हंड्रेड प्लस हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड के लिए डी, हंड्रेड के लिए सी। सेम इसी तरीके से डी डबल सी लिखेंगे तो आप बताइए किसके लिए, तो देखिए डी फाइव हंड्रेड और ये टू हंड्रेड यानी कि सेवन हंड्रेड। तो इस तरीके से हमारा number system चलता रहेगा। एट हंड्रेड के लिए हम लिखेंगे डी ट्रिपल सी, तो ये होगा एट हंड्रेड का, ठीक है। फिर नाइन हंड्रेड के लिए देखिए क्या हो जाएगा, तो नाइन हंड्रेड को हम लिख सकते हैं थाउजेंड माइनस वन हंड्रेड, तो थाउजेंड के लिए हम एम करते हैं और हम वन हंड्रेड के लिए सी करते हैं, तो ये जो सी है वो पहले आ जाएगा, तो ये हो जाएगा सी एम, किसके लिए, तो ये नाइन हंड्रेड के लिए हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा रोमन रोमन number system चलता है, जो कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन बच्चों को लगता है कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, तो ऐसा कुछ है नहीं। आपको जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है वो है ये सारे लेटर्स। तो अगर ये लेटर्स से किन हम नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं वो आपने याद रख लिया, तो ये, ये जो हमारा रोमन number system है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, और अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके सी एच एस एग्ज़ाम से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ मैंने पहले से अपलोड कर रखे हैं, और जो कुछ बचे हुए हैं या फिर अभी तो मैं फिर से यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ number system से, क्योंकि पिछले जो वीडियोज़ हैं उसमें कुछ चीज़ें हो सकता है मिस हो गई होंगी, तो इसलिए मैं यहाँ पे फिर से अपलोड कर रहा हूँ। तो आपको फिर से पूरी तरीके से एकदम सारी चीज़ें प्रिपेयर करने को मिलेंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं C H S entrance exam की प्रिपरेशन करना। और अगर आपको चीज़ें कुछ जो डाउट में है या फिर जो कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, मैं उसके लिए भी वीडियोज़ बनाऊँगा। तो I hope कि आपको यहाँ तक का जो रोमन number system है उतना समझ में आया होगा। अब देखिए, अब इसके आगे बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, जिसको हमें पढ़ना है, तो इसको हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अभी तक के लिए आपको जो करना था वो आपने रोमन number system तक सारी चीज़ें पढ़ लिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए।